तो दूसरे चुनाव में बात करने वाले इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के बारे में तो यहाँ पर हमें एक शॉर्ट सेलिंग की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। ठीक है, बाइक का जो हमारा ट्रेड था वो काफ़ी सक्सेसफुल यहाँ पर काम किया, ऑलमोस्ट अराउंड 200 की बाइंग थी। पहला टारगेट 220 अच्छी हुआ, हमारा सेकंड टारगेट 240 का भी अच्छी हुआ और थर्ड टारगेट जो अपना 260 का था वहां तक स्टॉक यानी 250 से इसे क्या करे, रिवर्सल दिखा दिया। ठीक है, तो ऊपर की तरफ से टारगेट तो यहाँ पर अच्छी हो गए, लेकिन हमें यहाँ पर अभी क्या करना है, एक शोर से की ऑपोजिट टू नहीं है, क्योंकि उसका पावर सेक्टर की अगर हम बात करें तो सारे के सारे पावर स्टॉक्स में भी धीरे धीरे करके क्या हो रही है, आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है और धीरे धीरे करके टॉप लेवल से हमें इंडेक्स में भी रिजेक्शन आता हुआ देखने को मिला। तो हमें कुछ ऐसे स्टॉक्स पकड़ने जहां पे हम यहां पर शोर फाइलिंग मार सके, तो उसमें से आईएसआईएस की है। ये क्या है, ये एक ट्रेंड लाइन है। ठीक है, यहाँ पर सपोर्ट लिया, यहाँ पर लिया, यहाँ पर लिया और अभी यहाँ पर क्या हो रहा है, ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन का आपको वेट करना है। जैसे ही स्टॉक क्या करता है, ब्रेकडाउन देता है, 230 के आसपास आप इसको शॉर्ट्स मारोगे, ऐसे लाख का रहेगा टू चौंतीस टू पैंतीस के आसपास का डाउन साइड में जो आपके टारगेट रहेंगे वो पहला टारगेट आपका रहेगा। ऑन the down side this बाईस हज़ार दो सौ बीस के नीचे निकलता है तो एक बार के लिए आपको 200 तक के लेवल से यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। On that I expert front और ये जो है वो ट्रेड वॉर पोजीशन भी ठीक है, आपको एक दिन में कोई चार हज़ार पचास पॉइंट फोर देखने को नहीं मिलेगा, उसके लिए एक हफ्ते का टाइम यहाँ पर लग सकता है। अभी तो आज के इंट्राडे में हमारा जो सेटअप है उसने कुछ काम किया है, तो हम यहाँ पर अगर देखते हैं तो ये हमारे लिए कल की रेंज ठीक है। ये हो गया प्रीवियस दिखाए और ये हो गया यहाँ पर प्रीवियस ले लो, प्रीवियस दहाई का ब्रेकआउट आया नहीं, ब्रेकआउट नहीं है। 230 के 238 के ऊपर ब्रेकआउट आया, लेकिन उस टाइम पर वॉल्यूम से कुछ खास नहीं था और वो भी से कोर्ट में तब्दील हो गया। क्या यहाँ पर नियरेस्ट बीस विन की अगर हम फिर से बात करें 234 का, इसके नीचे ब्रेकडाउन आया नहीं आया तो स्टॉक ने यहाँ पर क्या किया है, एकदम साइडवेज मोमेंटम दिखाया है पूरे दिन के आज मार्केट में, ठीक है। और यहाँ पर ना ही तेजी है ना ही गिरावट है। तो जब ऐसे मार्केट्स होते, मार्केट पूरा का पूरा साइडवेज होता है, तो एक ही चीज आपको करनी है कि जितना हो सके अपने कैपिटल को बचाकर आपको रख। अगर आपने अपने कैपिटल को बचा लिया तो वो भी अपने आप में आपके लिए एक प्रॉफिट यहाँ पर माना जाएगा। अभी तो मंडे के लिए सेटअप को डिस्कस कर लेते हैं। दो सौ अड़तीस के ऊपर आपकी बाइक होगी। शॉर्ट सेलिंग कहाँ पे होगी, दो सौ चौंतीस के नीचे आपकी शॉर्ट होगी। दो सौ चौंतीस के नीचे साइड होता है तो आपको दो सौ तीस तक का डाउन साइड कॉल देखने को मिलेगा। दो सौ अड़तीस के ऊपर ब्रेकआउट देता है दो करोड़ पैंतालीस लाख चौबीस हजार पचास तक का आपको यहाँ पर ऊपर की साइड में टारगेट देखने को मिल सकता है। तो ये आपके सेटअप हो गया और ये आपके लेवल से फोरधाम मंडे। तो दूसरी ओर हम यही है। जियो चैट लगा तो प्लीज़ आप करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब जरूर लेना।